बिस्मिल्लाइ रह्मान रहीम आज हम साइक्टिंगर बियालोजी चैपर नंबर वान के एंदे एक्क्रीशन इन वर्टिब्रेट्स पढ़ेंगे साइसे पहले एक्क्राइशन इन इन वर्टिब्रेट्स पढ़ा । हम रहीम इम अदे पहली है कि में आप Leistक्राइशन इन वर्टिब्रेट्स भाड़ा था जिसके जिसके दर हमने हाइड्रास से सचर्ण्ठीन हुएथै तो शुरू में कोई एक्क्रीटि सिस्टम नहीं था प प्रोटो नेफरीडियम का फिर आगे अर्फवाम के अंदर मैटर नेफरीडियम आया और काक्रोश के अंदर मार्फिजिंट टीबूस तो ऐसा असा यह जो एक्स्कूटी सिस्टम था यह अडॉक्टेशन के जरीए ठीक है यह कहलें के एवोलूशन के जरीए ऐसा सा प्रॉग इसपाइड है ठीक है अब वर्टिबाट्समें भी दो किसमें कहले एक थोड़ा सी प्रिमिटिफ है रनिदे प्रिमिटिव टाइप के अंदर वही कहलें के जिस तरह मैटर नेफरीडियम था ना के पूरी बाड़िके अंदर थी फ्हाले वे थे हर सैक्शन के अंदर छीक। मैठन एफुरिस्ट्य dar हे तरह ही पंद लेकिनुम्हें तरह हरी सिस्टम हां। इसलब पूरा सिस्टम है को पुरा उरिनिश्टम है, पूरा उरिनियरी सिस्टम है। इसके अंदर kidney आजेगी kidney ठीक है यूरेटर आजेगा and so on इस तरह यूरित्रा and so on so हम पढ़ेंगा जाके क्या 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 यूरिनियर सिस्टम में आता है यहां पर कहने का मसला है कि वर्टिप्रेट्स में जो प्रिमिटिव टाइप है वह जो न से हैं उनके अंदर materna freedom निए वह पराना इनका वह है एक्सी सिस्टम जबके जो advanced किसम के हैं उसके अंदर एक्सी सिस्टम evolutionize हो गया है कि इसे हम कहते है evolution से कि वह आएसा अड़ाप्टेशन से दरी advance होता गया और इसमें urinary system वाज़िया अब मेरे पास primitive किसम की एक example विया है hack fishes zones होती है नसला hack fishes के अंदर segmentations होती है और इसके अदर matter nephidium type matter nephidium जो कि हमने कहां पढ़ा था और thwam के अंदर matter nephidium की तरह है इसके अदर सिस्टम होता है लेकिन हमने यहाँ पर फोल से advanced किसम के जो क्यालेंगे के लिए वर्टिब्रेइट्स नंके बारे में बात करनी हैं सो जो advanced किसम के वर्टिब्रेइट्स है उन में बहुंसे excretory organs होते हैं लाइक अगर हम बात करें excretory इसमें आर्गन्स अमराज जो एक्रीशन से रिलेटिड होंगे इसमें बाद दफ़ा बाद कहलें कि बुक्स या बाद लोग बाद साइंसिस हों से हैं वो स्किन को भी इन्वाल्व करते हैं हंगा है स्किन जो से है यह स्वेट प्रोिडियूस करती है प्रसीना जीर का आयाता है से क Wrap लावा यसमें सार्स होते हैं एक्स्ट्रा सार्स का खश्ड़ होते हैं यह सीबंगी शेकल में इसकी झीषडृशन्स वोती हैं एक सीबंगी कहते हैं लेकिन फिर बाज में बाज रफा ये भी कहा जाता है जो बेसिकली ये स्वेट रिलीज करता है ये वो गर्मी के वज़ा से यानि कहलें कि ठंडक फील करने के लिए ठीक है यानि जब बहुत जादा तब ह Richter अपर साथ रफा नहीं बीडाल जाता है ये अब सिकिं जो साहर है और यह guitar जाता है सेखरों सीवं पर्दूश कर रहा है साथ से साथ तो वह बैक्टिरियोसाइडल है यह इनि वह इम्मुनिटी चैनल रोल प्ले कर रहे हैं ठीक है नि बाड़ी की डिफरेंस सिस्टम के अंदर रोल प्ले कर रहा है आब हम सेकन्ड पार्ट पे आते हैं इसमें एक तो लिवर हो जाएगा जिगर जिसे कहते हैं सइव जायरे बात पूरा यूरी नेरी सिस्टम होगा यूरिनरी सिस्टम के अंदर एक तो किड्नी आ जाएगा हमारे पास आगे हम बात करेंगे किड्नी के बाद यूरीटर से और यूरीटर के बाद यूरीथरा और उसे एक्सपेल करते रहे और किड्नी जो बना होता वो नेफरॉन से बनाता है हो हमारा यहाँ पर टार्व रोगा में नेफरान होगा क्यों किव्यों चुछों कि आज्पश्डूर्टर सिस्टम अज़ यह यह चalnya के इन्स चीज यह नेफरान में त्रब आएंगे और नेफरान जो सा यह इंस सेट्सल कीड्नी को बनाता है यह इन्स ठ्विडनी को किड्नी कि लिवर को डिसकस करेंगे कि लिवर किस तरह स्कुष्ट की आर्गरम के तोर पर रोल प्ले करता है तो यह निचे डागराम बनी विए इससे पहले हमने आपको याद होना चाहिए हमने एक यूरिया सैक्ल पड़ा था ठीक है वह कहां पर होता है टेक प्लेस इन लिवर ठीक ह आपको यह निचे चलो डागराम वह थोड़ी कर लें देख सो यह निचे त्री का पहला नेट्रोजन था इसे में ब्ल्यू कर रहता हूं यह निचे पर इसके बाद एक को नेट्रोजन यहां पर इंटर होता था था निचे का सेक्ट मालीकूल अल आस्पर टेट की शेकल में यह निचे पर इंटर होता है तो बाद में यूजिय की शेकल में रिलीक रहता है निचे निचे तू नहीं पहले हम पढ़ चुक्क है है नि हम अपस नैट्रोजन दो नैट्रोजन जों से वह यूजिया बनाता था इसके दर यह सारा स्टेप्स होता था तो सबसे पहले वह अल और दो दो निचे अंदर शिट्रोलीन बनाता था सिट्रोलीन से फिर वह अर्जिया सक्सिनेट ऐल आर्जियन तो यह यूजिया सैकल था जो कहां पर होता है लिवर में सो क्या सिरफ यूजिया बनाता है नहीं लिवर ने और भी चीशिदें बना थे अगर फिस्ट की बात करेंगे ना स्विस्ट में हमें यह एनस्ट्री आमोनिया देगा तो ही टेक कर दाए और अगर हम बर्ड की बात करें गे तो यह हमें यूरी केसिड दे रहए यूरी केसिड के थोड़ा बड़ा फार्मूला सेुपरे अब रहां मेंन focus और जैए। में है ठीक यूरिया टेरिस्ट्री निमें नह along के बात कर लें या वर्टिप्रेट्स की इस एक तो बर्ड्स बिखे तो आजा रंख राउयर जा टेरि स्छ रें कि के लें टेर्सिरे जरistä या दिसके अलग्त सबसे पहले आपको एक चीज़ यह में हुनी होज़े जो डिवर सबसे पहले आपको एक चीज़ जहाँ होणी कि जो के बाडी के अंधर ज़ात तर मैटाबालिजम होगा फों लीवर के अंदर होता है ठीक है अब मैटाबोलिक के अंदर एक सेंसी बहुता हो कि देख शकले का बनना जो से हम और जीन हम मैं आबोलिजम भी पिषयर है इसके लावा इसमें और क्या हो जाएगा बनाएगा जिसके अंदर जूरिया था जूरिया यो के मैं में होता है यूरिक एसीड है इसके लावा इसमें और क्या हो जाएगा बनाएगा इसमें बनेंगे प्लाज्मा प्रोटीन यह नि कहलें कि ब्लड करने प्लाज्मा होता है अब आपको थोड़ा बहुत आइडिया हो रहा है जब हम किसी ट्यूब में में बनाता हूं इसके ने ब्लड लेते हैं इसको थोड़ी दर अगर हम छोड़ दें घंटे के लिए छोड़ दें तो आपको फिल महसूस होगा कि कुछ लिक्विड का पोर्शिन उपर रहा जाता है लाइक दिस और फिर जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं वो लीचे बैट रहाते हैं ठीक है हosion सब्कुन होगा सब्सके ब्लड कर दिसके ब्लाग को हमने अदर ढंदक के लिए तो उसके ने सी existed होगा फ्राजम सेपरेट हो जाएगा बलर नीचे आजए अड़ै जो प्लाज्मा प्रोटीन दोने प्लाज्मा से सो बनाका वह भी विह गोत्तों पा dow टीजिस को ऑनसे ont 26 चाल्डव यह था बूद की इह consider को ही when को ऐसे अवा जो नाव में में आ आफ़ो की प्लाज्मा प्नभी दोन जोन कि असंसरे हो। इसके लावा थर्ड वन यह बनाता है बाइल ठीक है अगर आपको थोड़ा बहुत याद और डाइस्टिक सिस्टम का सो बाइल के अंदर क्या होते हैं साल्स होते हैं मॉस्ली ठीक है और बाइल किसले यूज होता था बहला डाइजेशन ओप कहलें के या इमल्सिफिकेशन का बनाता है इमल्सिफिकेशन ओफ लिप्रिट्स ठीक है कहा होताँ इनिंटस्ट्रीजिंट के एंदर जाता है वहां पर इमार्सिफिकेशन करता है वह फिर उसके बार करते हैं से इसके लाव से कहलें कि Diego suffering पृटा पी होते हैं सके हैं इसलिए स्टोर्ड مठील होता है इसके निसल स्टोर्ड में लिपड्स से पहले कोर सीजिभी बताते हैं कि यह प्र و चक्र बरहने यह थो इसलिशी है भीक लिपीर्स अधे गांते हैं भी पाकालिक डिकष्ट्र॑ल अधे बनाते हैं самुलिक है यह तो आपको नहीं पता है लेक्स Georgi प्लाजमा लैवल होता है हिनका टीक को आगे जानेए हम HDL high density lipids होते हैं LDL low density lipids फ्लाज्मा इस में फिर blood chemistry सारी आ जाते हैं ठीक है कि क्या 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 उसके अंदर हम कहलें कि लिपिड्स का कितना portion है और फिर आपको पता है जी कि लिपिड्स यूज कहां होते हैं लिपिड्स का यूज काफी जगा है अब यह कुछ चीज़ें यह स्टोर भी करेगा स्टोरेज में सबसे पहले जो इस एक्जेंपल है इसमें पहला पार्ट होगा वह आई honest माट जियना यह आर्क तोर करता है सब यह पिटे नहीं लिखिए लेकिन भैसिकल यह आरइन स्टोर करता है हीमोसीूर्डीन की शेक्र गहना और बिसीज के अंदर जो हीमोगोब रहते हैं इसके लावा साइकिन पार इसमें ग्लाइकोजिन आ जाएगा ग्लाइकोजिन का थोड़ा बोत आइडिया होना चाहिए आपको इस पोलीमरो किसी का पोलीमर होता है वहला है यह ग्लुकोज ठीक है यह जो कार्बोरेट का सबसे चोटा यूनियुडए ग्लुकोज जिसका फार्मुला सी 6-12-46 है तो यही चेंज की शकल में मिलते हैं इस तरह नेक्स ग्लुकोज आ जाए गने तो हम अब ग्लाइकोजिन आ जाता है और ग्लाइकोजिन स्टोर्ड फूड है यह कहलें के स्टोर्ड की वी फूड होती है ठी अब हम चलते हैं इसकी कनवरियन के पर के स्टोरिज हो गया इसके बाद इसके एक प्रॉसेस होता है कनवरियन का सो कनवरियन वही है जो मैं आप आपको बता चुका हूँ ठीक है मसला कनवरियन कनवरियन मैं यह होता है कि अगर बलड के अंदर मसल मैं एक बांडरी बनाता हूँ वीच में ूइक साथ पे बलड है और एक तरफ लीवर है झाई अगर ब्लड के अंदर ग्ल्द कोज ज़ाद़ा होगी इस ओतुम में तो वह ब्लड का करेगा इससे लीवर में बहजे गा सब्सक्राइब आगें घुल्ड कोजन गसे डियुआख ऑर अगर ब्लैट में गलुकोजन के लेवर कम ऌई पहले पर पता बेंखा त feeds कमोजाता है ऐधर अगर जाम पर पर ऑपघ्रोइन को पर कन रुद को कॉल्ड जब करता है यहां पर पैंस chats için कर yardım और जब के गलाइकोज घ्लकोज जो चुछिन कोबके और कृते होगा यह ग्लुका-गोन हो दो परी काफे कज़न है। करियन से मिलता है जुनता है एक टर्म जिसे हम कहते हैं री साइक्लिंग जो बराणा मट्रीन होता है यह कि ग्जेंपल के आता है इसकी ग्जेंपल के आता है जो अर्पिसी से ना रेड बलड सेंज दे के नियुक्त इनकी लाइफ कितनी होती है सब्सक्राइब करता है जो कि कहां पर यूज होता है आर्बिस्स के अंदर जो करता है इसक कैस्वきます शक्राइब करता है है इसके वाद डी टॉक्सिकेशं की क्या होता है टॉक्सिन किसे कहते हैं??? तोक्सिन है अगर आपको फश्ट थोड़ी को फियाद तो आपने टोक्सिन और इनिविटर भी कार देज़ा इनिविटर समराद यह नीविटर निव निविटर जो चैटें तॉक्सिन और स्बस्टांब्स डौर्टेंश निवेट्प करें इनका अड़ डिवर्स एक्ट होता टैफैक्त और बार्डी मेटाबॉलिन्स । वह द्बार्डी मेटाबॉलिस्ए लग निनिकभाडी मैटाबॉलिस्ही प्रशा उन्हेंबड़िक्वीट र्वॉम्ट को वाइट के ऐमेर्स्ण भी ल gefक्थ है वाई व्व कस जान की तक हुदिये हो लेकिन लेकिन कुछ पूर्षन बाडी के लिए हांफुल भी होता तो इसको आसा असा डिटॉक्सिफाइए किया जाता है इस तुरह पैस्टिसाइड्स होते हैं पैस्टिसाइड्स भी हांफुल होते हैं हमारे लिए ठीक है और इसमें कहलेंगे कुछ नशा अवर ड्रक्स भी होती हैं ड्रक्स से यहाँ पर आप क्या लेंगे बला यह नशा अवर जिन से नशा होता हूं ठीक है नशा अवर ड्रक्स सो इनकी भी डीटॉक्सिफिकेशन के दर यह हल्प करता है एक किसम के कहलें के मैटबॉलिकली करी इसके इंदर बहुत से प्रासेस हो रहे हैं कौन-कौन से हमने बात कर लिए मतना करें सबसे परत हमने सेंसिस करें कि अधियर करेंगा चीज है थी कि उसमें नाव ने सुना होगा यूर्या यूरिक केसिद्एमॉनिया बनाएगा फिर प देखा यह कुछ करता है और सश्टोरम करता है . दो होती है जो कि हम बता यह ऐचाइन जो होती है रही सटोर रखता है करता है इसके लगाइकोजीन होता है जो कि स्टोर्ड फूड होती है कर दें कर रहा है यह मसलें में घुलकोज ज्यादा हो तो है जो ब्लाट से यह ग्लुकोज को वापिस ले का कौन इनसुलेन इसमें काम पर आ दी ठीक है और जिसमें इनसुलीन नहीं बंती ना वह डाइबेटिक पेशिन बन जाते हैं इंसुलीन है जो ग्लैकोजन में करमार करता है और इसके लगवाब रिस्क्लिंग होती है मसला आर्बिसी की रिसाइकल करते हैं तो उसको फिर रिसाइकल करके दोबारा कहलें कि हीमोगलोबिन जो होती है चीज इसमें एक्चिल जो फ्रोटीन है एक इस हीमोगलोबिन को बेसिकली बना रहा हो तो और फिर इसकी पास होता है तो यह सारे हीमिन की जानता है इस टॉक्सिंस को डिटॉक्सिफिकेशायोब और गैस्टी साइड्ड्र सुख के नाम वाजरन आजरे होता है चीक है तो यह सारे क्योंक टॉक्सिंज ऑनदी सुख़ीट्यार करने का काम जो है किसके पास होताarto से आप हम बापिस चलते हैं हमने स्टार्ड कहांते लिया था सिंपल असish and vertebrates सो वर्टिप्रेट सकें हमने दो कैटेगृस्त बना दी इसके अंदर ऐक प्रिमिटिव टाइप होगी ठीक प्रिमिटीव टाइब पराने किसम है और थोड़ से अडवांस हो गए से फिरमिटीव टाइब वही जो अर्थवाम हम के ताफ्ट मैट्र नेफिडियम पाई जादता तरह ते और युरिनरी सिस्टम हो गए किड्नी और यूरिटर और पैल्विस वगएडरा हम काफी पाउर् तो थर्मोरागुलेशन में हेल्प करता है तेमप्रिट्र बैलंस में गर्मी वह उतला प्रसीन आता है सीवम जो उन्स है बैक्टिरियोसाइडल यह वह इम्मुनिटी के लिए जाता है कि यह एक्स्लूट कर दे जाता है करें इसके सारे फ्रंक्षेंज पड़ें रिखेंज क्या होते हैं सब्सक्राइब करें देखेंगे तो आज के लेक्टिर में जो जादा फूकस किया वह किसके बारे में लिवर के बारे में जो के मेटाबॉलिक हब झाल झाल झाल